हेलो एवरीवन, आज computer language के बारे में जानेंगे। computer language क्या है? जब से ह्यूमन को कंप्यूटर से जब कम्युनिकेट करना होता है तो उसके लिए एक अलग तरह के लैंग्वेज, कोड, इंस्ट्रक्शन का जो हम लोग इस्तेमाल करते हैं उसी को computer language बोलते हैं। तो computer language इंस्ट्रक्शन का एक समूह होता है जिसके द्वारा किसी विशेष कार्य को पूरा किया जाता है। दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि computer language एक कोड होता है जिसके द्वारा प्रोग्राम को लिखा जाता है। computer language का प्रयोग डेस्कटॉप एप्लीकेशंस, मोबाइल एप्लीकेशंस और वेबसाइट को बनाने के लिए किया जाता है। जैसे java, C++ का प्रयोग हम लोग ऐप बनाने के लिए करते हैं। computer language को programming language भी कहा जाता है और इसका प्रयोग प्रोग्राम्स के द्वारा कंप्यूटर प्रोग्राम को क्रिएट करने के लिए किया जाता है। यानी प्रोग्राम को क्रिएट करने के लिए इसी का इस्तेमाल किया जाता है, इसलिए इसे computer language कहते हैं। computer language के टाइप्स देख लेते हैं। computer language मुख्य रूप से दो ही होती है, एक high level language और दूसरी होती है low level language. यहाँ पर high level and low level में बांटा गया है। नेक्स्ट है कि low level language को assembly लैंग्वेज और machine leve language में बांटते हैं। सेम उसी तरह high level language को ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड तथा विजुअल प्रोग्रामिंग में बांट देते हैं। इसके बाद देख लेते हैं कि high level language क्या होता है। high level language एक ऐसी भाषा है जिसकी मदद से कंप्यूटर प्रोग्राम को आसानी से समझा और लिखा जा सकता है। high level language की मदद से हम लोग आसानी से किसी भी प्रोग्राम को लिखते हैं या समझ पाते हैं। high level language अंग्रेजी की तरह होती है, इसलिए इस भाषा को इंसान आसानी से समझ सकते हैं। high level language का इस्तेमाल यूजर फ्रेंडली सॉफ्टवेयर और वेबसाइट बनाने के लिए किया जाता है। ये एक ऐसी भाषा है जिसका सिंटेक्स पहले से ही निर्धारित होता है, यानी ऑलरेडी पैटर्न बना होता है, उसके अकॉर्डिंग हमको उसमें कोडिंग करना पड़ता है या कोई भी टेक्स्ट लिखना होता है। high level language में कंपाइलर और इंटरप्रेटर की आवश्यकता होती है जिससे कि प्रोग्राम को machine language में बदला जा सके। इसका मतलब जैसे कि अगर हम कोई नंबर या कोई टेक्स्ट को और कंप्यूटर में इंसर्ट करना चाह रहे हैं, उसमें डाटा इनपुट करना चाह रहे हैं, तो हम तो अपने ह्यूमन लैंग्वेज में उसमें लिखते हैं। तो क्या करता है इंटरप्रेटर या कंपाइलर, क्या करता है उसको कन्वर्ट करता है 1 0 यानी बाइनरी फॉर्मेट में चेंज करके कंप्यूटर को उसको देता है। वहां से वो इजीली समझ के फिर उसके बाद वो प्रोसेस करके आउटपुट शो करता है।
high level language को कुछ उदाहरण देख लेते हैं। पाइथन है, java है, जावा स्क्रिप्ट है, PHP है, C+ है, C# है, C++ है, कोबोल है, पर्ल है, पास्कल है, फोर्ट्रान, ये सब high level language है। इसके एडवांटेज देख लेते हैं high level language के। यह भाषा यूजर फ्रेंडली होती है, अर्थात इसे यूजर आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं। इस लैंग्वेज को लिखना और समझना काफ़ी ज़्यादा आसान होता है। इस तरह की लैंग्वेज को मेंटेन करना काफ़ी ज़्यादा आसान होता है। यह भाषा मशीन इंडिपेंडेंट होती है। इसका मतलब यह है कि यह किसी भी कंप्यूटर में रन हो सकती है। ऐसा नहीं है कि ये सिस्टम में रन हो रहा है तो फिर दूसरे सिस्टम में रन नहीं होगा। इस लैंग्वेज के कमर्शियल सॉफ्टवेयर हाई लेवल के होते हैं। यह यूजर को बेहतर ग्राफिकल इंटरफेस प्रदान करवाता है, यानी दिखने में बहुत ही अट्रैक्टिव और अच्छा शो करेगा high level language. ठीक है, नेक्स्ट है डिसएडवांटेज देख लेते हैं इसका। इस भाषा में सोर्स कोड को मशीन कोड में बदलना पड़ता है, जिस वजह से काफ़ी ज़्यादा समय बर्बाद होता है। इसका मतलब जो हम कोडिंग करते हैं तो सबसे पहले उसको कन्वर्ट करना पड़ता है कंपाइलर या इंटरप्रेटर की मदद से मशीन लैंग्वेज में, उस दौरान समय लगता है। ठीक है, नेक्स्ट है high level language में ज़्यादा मेमोरी स्पेस की जरूरत पड़ती है, यानी स्पेस हमको ज़्यादा चाहिए। low level language की तुलना में स्लो काम करती है। यह भाषा हार्डवेयर से सीधे कम्युनिकेट नहीं कर पाती है। Types of high level language देख लेते हैं। high level language को दो पार्ट में बांटा गया है। जो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड programming language है, तो इस लैंग्वेज में दुनिया की समस्याओं को ऑब्जर्व किया जाता है, उसके बाद इन समस्याओं को सॉल्व किया जाता है। एग्जाम्पल के लिए C++ और Java object oriented programming language है। सेकेंड है विजुअल programming language. इस लैंग्वेज का इस्तेमाल विंडो एप्लीकेशन को बनाने के लिए और डिजाइन करने के लिए किया जाता है। एग्जाम्पल के लिए Visual Basic, Visual Java, Visual C। नाम से ही पता चल रहा है कि विजुअल का अर्थ देखने के लिए, इससे डिजाइन किया जाता है। ठीक है, Low level language. Low level language एक ऐसी भाषा होती है जिसे हम इंसान नहीं समझ सकते, इसे केवल कंप्यूटर के द्वारा ही समझा जा सकता है। कंप्यूटर इस लैंग्वेज को बड़ी ही आसानी से समझ सकते हैं। ये लैंग्वेज high level language के बिल्कुल विपरीत है। यह भाषा मशीन डिपेंडेंट होती है। इसका मतलब यह कि यह भाषा कुछ ही कंप्यूटर पर रन होती है, यानी सभी कंप्यूटर में सेम लैंग्वेज को हम लोग रन नहीं करा पाएंगे। इस लैंग्वेज में प्रोग्राम को रन करने के लिए कंपाइलर और इंटरप्रेटर की जरूरत नहीं पड़ती है, जैसे कि हाई लेवल में इसकी जरूरत पड़ती है।
क्योंकि वो हाई लेवल को कन्वर्ट करता है मशीन लेवल लैंग्वेज में, इसलिए उसकी जरूरत पड़ती है। लेकिन लो लेवल में ये डायरेक्ट होता है क्योंकि ये उसी फॉर्मेट में लिखा हुआ रहता है, इसलिए इसमें कंपाइलर और इंटरप्रेटर की आवश्यकता नहीं होती है। इस लैंग्वेज का प्रोग्राम काफ़ी तेज एग्जीक्यूट होता है, इसके अलावा आउटपुट भी काफ़ी जल्दी देता है। यह लैंग्वेज high level language के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होती है, अर्थात इसे सीखना मुश्किल होता है। अब low level language के टाइप देख लेते हैं। फर्स्ट है मशीन लैंग्वेज और सेकंड है असेंबली लैंग्वेज। तो मशीन लैंग्वेज को देख लेते हैं। मशीन लैंग्वेज वह भाषा होती है जिसे केवल बाइनरी 0 और 1 के फॉर्मेट में ही लिखा होता है। दूसरे शब्दों में कहें तो जिस भाषा को कंप्यूटर बिना किसी टेक्नोलॉजी के समझ लेता है उसे हम मशीन लैंग्वेज कहते हैं। यानी 1 0 के फॉर्मेट में देंगे तो वो वैसा ही काम ही करता है कंप्यूटर, तो उसमें चेंज करने या समझने के लिए दिक्कत नहीं होती कंप्यूटर को। कंप्यूटर केवल बाइनरी 0 और 1 को ही समझ पाता है। बाइनरी डिजिट का यूजर कंप्यूटर हर काम के लिए करता है। जो प्रोग्राम 0 से लेकर 1 डिजिट के होते हैं उन्हें हम मशीन लैंग्वेज प्रोग्राम कहते हैं। एडवांटेज देख लेते हैं इसका। इस भाषा में लिखे गए प्रोग्राम को कंप्यूटर आसानी से समझ लेते हैं। इस लैंग्वेज को कंप्यूटर जल्दी एग्जीक्यूट कर लेते हैं क्योंकि इसे कंपाइलर और इंटरप्रेटर की जरूरत नहीं पड़ती है। यह आउटपुट भी जल्दी दे देता है। डिसएडवांटेज देख लेते हैं। मशीनी भाषा में लिखे गए प्रोग्राम इंसान को जल्दी समझ में नहीं आते हैं। मशीन भाषा के लिखे गए प्रोग्राम लंबे होते हैं। अब प्रोग्राम लिखते समय गलतियां ज़्यादा होती है। असेंबली लैंग्वेज एक लो लेवल programming language है। इसको मशीन लैंग्वेज में बदलने के लिए एक सॉफ्टवेयर की आवश्यकता होती है जिसे असेंबलर कहते हैं। ठीक है, इससे पहले अभी हम लोग इंटरप्रेटर और कंपाइलर का इस्तेमाल कर रहे थे, अभी असेंबली लैंग्वेज के लिए असेंबलर का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, असेंबली लैंग्वेज का प्रयोग माइक्रो प्रोसेसर पर आधारित डिवाइस में और रियल टाइम सिस्टम में किया जाता है। इस लैंग्वेज में 0 और 1 डिजिट के स्थान पर अल्फा न्यूमेरिक का यूज किया जाता है, जैसे कि A to Z और 0 to 9। ठीक है, इससे पहले अभी हम देखे हैं असेंबली लैंग्वेज जो है low level language का ही टाइप है। तो low level language का जो टाइप है तो इसके लिए बाइनरी यानी 0 और 1 का ही प्रयोग करते हैं। लेकिन इसमें फर्स्ट जो हम लोग देखे हैं मशीन लैंग्वेज, तो मशीन लैंग्वेज में सिर्फ 0 और 1 का ही इस्तेमाल होता है। लेकिन जब असेंबली लैंग्वेज का इस्तेमाल करते हैं तो इसमें 0 और 1 के अलावा यानी A to Z और 0 to 9 total digit यानी टोटल नंबर का ही इस्तेमाल हम लोग इसमें करते हैं। असेंबली भाषा में लिखे गए प्रोग्राम किसी दूसरे कंप्यूटर पर एग्जीक्यूट नहीं हो सकते। इस भाषा को लिखने और समझने के लिए कंप्यूटर हार्डवेयर की नॉलेज होनी चाहिए।
अब इसके फायदे देख लेते हैं। असेंबली भाषा को समझना computer language की तुलना में काफ़ी ज़्यादा आसान है। इस भाषा में गलती होने के चांस काफ़ी कम होते हैं। इसमें प्रोग्राम को मॉडिफाई करना आसान है। असेंबली भाषा के नुकसान देख लेते हैं। असेंबली भाषा के प्रोग्राम मशीन पर डिपेंड होते हैं। इस भाषा का यूज करने के लिए हार्डवेयर की नॉलेज जरूरी है। इस भाषा में काफ़ी ज़्यादा टाइम वेस्ट होता है। एडवांटेज देख लेते हैं low level language के। इस लैंग्वेज की स्पीड काफ़ी अच्छी होती है। इस लैंग्वेज में ज़्यादा मेमोरी स्पेस की आवश्यकता नहीं पड़ती है, बट हाई लेवल में ज़्यादा स्पेस चाहिए। इस लैंग्वेज में जो कोडिंग होता है वो हमारे लिए तो डिफिकल्ट होता है, बट मशीन के लिए ईजी होता है, इसलिए इसका यूज करना काफ़ी आसान होता है। low level language के लिए लिखे हुए कोड को रन करने के लिए किसी भी कंपाइलर या इंटरप्रेटर की आवश्यकता नहीं होती है। programming language की मदद से हम इसे बड़े आसानी से हार्डवेयर को एक्सेस करा सकते हैं। programming language की मदद से हम अपने कंप्यूटर की स्टोरेज और मेमोरी रजिस्टर को आसानी से मैनिपुलेट कर सकते हैं। अब इसके डिसएडवांटेज देख लेते हैं। इंसानों के द्वारा इस लैंग्वेज को नहीं समझा जा सकता। इस लैंग्वेज में प्रोग्राम को लिखना बहुत कठिन होता है। इस भाषा में गलतियों को ढूंढना मुश्किल होता है। इस लैंग्वेज में गलती होने की संभावना ज़्यादा रहती है। इस लैंग्वेज के कोड लिखने के लिए प्रोग्रामर को काफ़ी अच्छी नॉलेज होनी जरूरी है। अब दोनों में अंतर देख लेते हैं, हाई लेवल और low level language के बीच डिफरेंस क्या है। ये भाषा यूजर फ्रेंडली होते हैं high level language, और low level language user friendly नहीं होते। तो हाई लेवल यूजर फ्रेंडली होते हैं, अर्थात इसमें सारे नंबर और डिजिट का इस्तेमाल करते हैं, बट कंप्यूटर के लिए थोड़ा सा मुश्किल होता है। इसीलिए हम लोग इंटरप्रेटर और कंपाइलर का इस्तेमाल करके उसको कन्वर्ट करते हैं machine leve language में, तभी मशीन यानी कंप्यूटर उसको समझ पाता है। लेकिन low level language जो होता है, जो उसी फॉर्मेट में लिखा हुआ रहता है, ठीक है, इसलिए कंप्यूटर को समझना थोड़ा ईजी रहता है compare to high level language. Second है, इसको सेटअप करना काफ़ी ज़्यादा आसान होता है high level language को, और low level language में इसको सेटअप करने में समस्या आती है, ठीक है। अभी हम लोग high level language का इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं compare to low level language. इसको आसानी से एग्जीक्यूट कर सकते हैं, यानी high level language को एग्जीक्यूट करना आसान है, लेकिन low level language को एग्जीक्यूट करना थोड़ा सा मुश्किल है compare to high level language. High level language come memory space इस्तेमाल करता है, जबकि low level language के लिए मेमोरी स्पेस ज़्यादा चाहिए। इसको आसानी से डीबग किया जा सकता है high level language को, बट low level language को डीबग करने में समस्या आती है। इसको मेंटेन करना आसान होता है high level language को, और low level language को मेंटेन करना मुश्किल। जल्दी से एक समरी में इसको देख लेते हैं। फर्स्ट अभी हम लोग देखे हुए थे Computer language क्या है? कंप्यूटर से कम्युनिकेट करने के लिए जिस लैंग्वेज का हम लोग इस्तेमाल करते हैं वो क्या होता है? computer language कहलाता है। इसमें इंस्ट्रक्शन को एक जगह स्टोर कर लेते हैं, यानी ग्रुपिंग कर लेते हैं, उसी को computer language या कोड बोलते हैं। जैसे C, C++, java, ये सब लैंग्वेज है, कंप्यूटर की लैंग्वेज है। तो computer language को दो पार्ट में हम लोग बांटे हुए हैं, एक high level language, एक low level language. तो low level language को assembly और मशीन लैंग्वेज में बांटा गया है, उसी तरह हाई लेवल को ऑब्जेक्ट और विजुअल प्रोग्रामिंग में बांटा गया है। तो इसके बाद हम लोग high level language क्या होता है, जो इंसानों के लिए ईजी होता है समझना, बट कंप्यूटर के लिए थोड़ा डिफिकल्ट होता है, यानी हमारे लैंग्वेज में लिखा रहता है बट कंप्यूटर 0 1 बाइनरी के फॉर्म में समझता है। ठीक है, उसी तरह high level language को दो पार्ट में बांटा गया है, यानी दो टाइप्स है उसके, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग है, एक विजुअल है। तो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग क्या होता है, जो दुनिया में समस्या को ऑब्जर्व करता है, बट विजुअल बेसिक क्या करता है, इसे उसमें डिजाइन किया जाता है, यानी एप्लीकेशन या वेबसाइट को डिजाइन करते हैं। ठीक है, उसका low level language क्या होता है, जो मशीनी कोड यानी 0 और 1 के फॉर्म में ही काम करता है, और इसको दो पार्ट में बांटा गया है, मशीन लैंग्वेज और असेंबली। तो मशीन लैंग्वेज में सिर्फ 0 और 1 का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन assembly लैंग्वेज में 0 to 9 और A to Z यानी नंबर और लेटर दोनों का इस्तेमाल हम लोग करते हैं। ठीक है, that's all for this video.